नमस्कार प्रिय साथियों, स्वागत है आपका Dr. Mukesh Pancholi के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। मैं आशा करता हूं कि आप सबकी पढ़ाई अच्छी चल रही होगी। चलिए आज जान लेते हैं आज का एक करंट टॉपिक। साथ ही साथ ये छोटा सा टॉपिक है, लेकिन ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है और इसमें से आप डेफिनेटली सवाल देख सकते हैं अपने एग्जाम्स में। राजस्थान सरकार की है ये स्कीम इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना। ठीक है, तो हम आज किस पे चर्चा करने वाले हैं? इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना। अब शहरी क्षेत्र में मिलेगा 100 दिन का रोजगार। ठीक है, ये किसके लाइंस पे है? ऑलरेडी इसके रिगार्डिंग कौन सी स्कीम चल रही है? एमजी नरेगा 2005 की। ठीक है, पर ये क्या है? ये गांवों में थी, ये गांवों में थी, रूरल में थी। इस तरीके की कोई सिमिलर स्कीम अर्बन एरियाज में, शहरी क्षेत्र में, अर्बन एरियाज में, शहरी क्षेत्र में लाने के लिए हमने ये लेके आई है। ठीक है, ये स्कीम कब लाई थी ये आपको पता होना चाहिए। ये स्कीम अपन लेके आए थे 9 सितंबर 2022। इस तरीके का क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि ये कब लाया गया था और इंडिया लेवल पे होते हुए इस तरीके की योजना किस सरकार द्वारा लागू की गई है, तो राजस्थान सरकार द्वारा लागू की गई है। चलिए इसके बारे में और देख लेते हैं थोड़ा सा। इससे जाने से पहले एक, ये क्वेश्चन देख लेते हैं। What is the mandate of MG NREGA scheme in terms of days? ठीक है, ऑप्शन है 100 days to every adult in the village, 150 days to every adult in the village, 100 days to every household in the village whose adult members volunteer to work, या फिर 150 days work to every household in the village whose adult members volunteer to work. ठीक है, तो इसमें से जो भी ऑप्शन होगा आप कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा, वीडियो के एंड में हम इसका आंसर्स देख लेंगे। ठीक है, ये क्वेश्चन इसलिए पुट किया ताकि आप एमजी नरेगा को, एमजी नरेगा स्कीम के बारे में थोड़ा पढ़ लीजिएगा। ये भी इंपॉर्टेंट स्कीम है लाइवलीहुड की इस तरीके की, one of the largest scheme है वर्ल्ड में, पूरे वर्ल्ड में इस तरीके की स्कीम वर्ल्ड में लार्जेस्ट है। ठीक है, चलिए, तो उद्देश्य क्या है महात्मा गांधी रोजगार, इंदिरा गांधी रोजगार गारंटी योजना का? राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना एमनरेगा की तर्ज पर शहरी क्षेत्रों के में परिवारों को 100 दिन का रोजगार, तो दिन पता चल गया, 100 दिन का रोजगार प्रदान करना। इस योजना के लिए कितने रुपए दिए गए हैं? 800 करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं। ठीक है, 800 करोड़ ध्यान रखिएगा। लक्षित जन जनसंख्या, एलिजिबल बेनिफिशरीज कौन कौन है? 18 से 60 आयु वर्ग के लोग योजना के लिए पात्र हैं। एज लिमिट है 18 से 60 आयु वर्ग के लोग इसमें पात्र हैं। चलिए और इसके बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। 100 डेज वाला देख लिया हमने point. Ratio of cost of material to payment for labour work for general nature will be in the ratio 25-75। ये क्या बोल रहा है भाई, इतनी खतरनाक सी पच्चीस पचहत्तर, ये क्या है भाई? कोई भी काम करते हो आप, ये मनरेगा में कोई भी काम करता है तो उसमें एक तो क्या होता है, कॉस्ट किस किस की लगेगी, एक तो सामान की लगेगी, कोई सामान लगा जेसीबी वगैरह चली या कोई खरीदा, ठीक है। दूसरी चीज़ किसकी, लेबर की लगेगी, जो आदमी है उनकी, ठीक है। तो सामान और लेबर का रेशियो बता रहा है, कोई काम करेगा तो पच्चीस इस टू पिचहत्तर का रेशियो रहेगा। और कोई स्पेशल काम होगा, कोई स्पेशल काम करना हो, जैसे मान लो डैम वगैरह के आसपास का कैचमेंट डेवलप करना हो या पेड़ वगैरह लगाना, कुछ स्पेशल तरीके का काम हुआ तो उसमें पिचहत्तर इस टू पच्चीस रहेगा रेशियो लेबर का और आ, काम का, ठीक है, वर्क का, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है इस रेशियो का। Focus is on providing as many jobs as possible, जितने अधिक से अधिक जॉब्स प्रोवाइड करी जाए ये उनकी फोकस रहेगी। On the other hand creation of assets, assets मतलब संपत्ति, will require a higher material component, hence under special works the ratio is 75:75। देख लिया, अगर हमको कोई एसेट बनाना है, कोई एसेट बनाना है, कोई संपत्ति का निर्माण करना है, कोई संपत्ति, कोई संपत्ति का निर्माण करना है, उस केस में ये 75:75 आएगा मैन मटेरियल का रेशियो। तो ये बिल्कुल आपको ध्यान रखना चाहिए, ऑप्शंस आएंगे तो कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। चलिए, रोजगार के अवसर किन किन क्षेत्रों में मिल सकते हैं? जल संरक्षण के बारे में, इसके स्वावलंबन जैसी स्कीम भी चल रही है राजस्थान में, जल स्वावलंबन, ठीक है। खानियों की बावड़ी में नवीनीकरण कार्य योजना के जल संरक्षण कार्यों के अंतर्गत आता है, ठीक है। अभिसरण, लोगों को अन्य केंद्र या राज्य स्तर की योजनाओं में नियोजित किया जा सकता है जिनके पास पहले से ही एक भौतिक घटक है और जिसके लिए एक श्रम कार्य की आवश्यकता होती है, बिल्कुल ठीक है। और क्या कारण हो सक, कार्य हो सकते हैं? पर्यावरण संरक्षण, एनवायरमेंट कंजर्वेशन, एनवायरमेंटल कंजर्वेशन में इनको जैसे सार्वजनिक स्थानों पर वृक्षारोपण और पार्कों का रख रखाव, ये एक बहुत ही अच्छे उद्देश्य से की गई है। अगर इसकी प्रॉपरली ऑडिटिंग की जाए तो ये एक मतलब आइडियल विलेज, आइडियल शहरी क्षेत्र में आइडियल नगर पालिका को विकसित कर सकते हैं इसमें, ठीक है। स्वच्छता और सफाई संबंधी कार्य जैसे ठोस कचरा प्रबंधन, सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट हम देख ही रहे हैं आजकल, सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट कितनी बड़ी मुसीबत चली हुई है ये शहरों में, ठीक है। तो सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट की प्रॉब्लम से हम इसको कचरा इकट्ठा या प्रबंधन के जरिए इनके थ्रू सॉल्व करवा सकते हैं, ठीक है। स्वच्छता और सफाई का संबंधित कार्य हमने देख लिया, उसके बाद हम देख लेते हैं विरासत संरक्षण, ठीक है, या सुरक्षा, सुरक्षा वार्ड लगाना, चार दीवारी, नगरीय निकायों और सार्वजनिक भूमि की सुरक्षा आदि से संबंधित कार्य, ठीक है। विरासत का संरक्षण कर दिया, उसके वहाँ पे साफ सफाई का उसका ध्यान रखा, बावड़ियों का विरासत, बावड़ियों का निर्माण, ठीक है। इस तरीके का कार्य हम देख सकते हैं क्योंकि हमारे पास मैन, मैन पावर है, ह्यूमन कैपिटल है, हमारे पास क्या है, ह्यूमन कैपिटल, मैन पावर, ठीक है। हमारे पास आदमी की शक्ति है, ह्यूमन कैपिटल है, ठीक है। ह्यूमन कैपिटल से हम किस में डेवलप कर देंगे इसको, सोशल कैपिटल में, ह्यूमन कैपिटल से सोशल कैपिटल, सामाजिक पूंजी में, ठीक है। तो क्या इस तरीके की स्टेट स्कीम कोई अदर स्टेट्स में भी चल रही है? तो बिल्कुल हाँ जी, इस तरीके की क्या अदर स्टेट्स में मतलब एमजी नरेगा नहीं, एमजी नरेगा के अलावा, एमजी नरेगा के अलावा शहरी क्षेत्रों में, ये ध्यान रखिएगा, शहरी क्षेत्रों में, अर्बन एरियाज में, फिर फोकस कर रहा हूँ अर्बन एरियाज के लिए है ये, ठीक है। केरल में है, वर्ष 2010 में हुई शुरू अयंकाली शहरी रोजगार गारंटी योजना। तो इस तरीके के क्वेश्चन आ सकता है कि अयंकाली शहरी रोजगार गारंटी योजना किस, किस राज्य द्वारा शुरू की गई है। साथ ही साथ इन नाम से भी आप गेस कर सकते हो ऑप्शंस को, लेकिन गेस क्यों करना जब हमने पढ़ ही लिया है तो अयंकाली, ठीक है, किसका है? लोगों को आजीविका सुरक्षा को एक वित्तीय वर्ष में 100 के वेतन रोजगार की गारंटी देकर बढ़ाना, ठीक है। हिमाचल प्रदेश में भी ये क्या, हाँ भाई है, किस नाम से? मुख्यमंत्री शहरी आजीविका गारंटी योजना 2020, लेकिन यहाँ पे दिन देख लीजिएगा 120 है, ठीक है। तो ये हो गया हिमाचल प्रदेश का। अच्छा, झारखंड में भी इस तरीके की है क्या? बिल्कुल है, मुख्यमंत्री श्रमिक योजना 2020 में झारखंड राज्य में आजीविका सुरक्षा, सेम ये भी 100 दिनों के लिए है। तो हमने देख लिया केरल में है, हिमाचल प्रदेश में है और झारखंड में भी है। और देख लेते हैं इसके अलावा झारखंड में किस नाम से और किस नाम से है, बिरसा हरित ग्राम योजना, नीलंबर पीताम्बर जल समृद्धि योजना एंड वीर शहीद फोटो को खेल विकास योजना, पोटोहो खेल विकास योजना, ठीक है। तो इस तरीके के जो नाम है आपको सीधे पूछ ली जाएंगे ये कौन से राज्य से संबंधित है, तो आपको उन राज्यों का पता होना चाहिए, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा। इसके अलावा मध्य प्रदेश का भी है क्या कोई? हाँ भाई बिल्कुल है। The new state government has launch the Yuva Swabhiman Yojana. तो युवा स्वाभिमान योजना पूछ ले किस राज्य की है, तो वही मध्य प्रदेश की है, सीधा टिक कर देना, ठीक है। वापस से देख लेते हैं एक बार तुरंत इसको। केरल की देख ली, अयंकाली शहरी रोजगार गारंटी योजना है, ठीक है। हिमाचल प्रदेश की है मुख्यमंत्री शहरी आजीविका गारंटी योजना है और झारखंड की है मुख्यमंत्री श्रमिक योजना है, ठीक है, इनमें ध्यान रखिएगा। मध्य प्रदेश की है युवा स्वाभिमान योजना, ठीक है। कोई भी स्टेट की आएगी तो आप मैच कर लेंगे, इस तरीके का क्वेश्चन आएगा या तो मैच द कॉलम आ सकता है, क्योंकि ये सब अर्बन क्षेत्र में अर्बन लाइवलीहुड स्कीम्स बोलते हैं इनको, अर्बन लाइवलीहुड स्कीम्स, ठीक है, अर्बन लाइवलीहुड स्कीम्स। चलिए, व्हाट इज द सिग्निफिकेंस, इसकी इंपॉर्टेंस क्या है, सिग्निफिकेंस क्या है भाई इन तरीके की स्कीम्स की? सिग्निफिकेंस हम देख ही सकते हैं कोविड के बाद क्या क्या सिचुएशन हुई, जिस तरीके से बेरोजगारी बढ़ी और लाइवलीहुड की जरूरत पड़ी, तो कहीं ना कहीं गांव की तर्ज पर, मनरेगा की तर्ज पर शहरों में भी लाया जाए। इंश्योर सोशल इंक्लूजन, सामाजिक इंक्लूजन मतलब अंदर, ठीक है, सामाजिक मेन स्ट्रीम, मेन फील्ड में उनको इंक्लूड करना, इंक्लूजन मतलब इंक्लूड करना, ठीक है, मेन स्ट्रीम में लेकर आना by strengthening the livelihood base of rural poor, ठीक है। It gives urban residents a statutory right to work, ठीक है। आर्टिकल 21 में क्या है, गारंटीड अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन, इसमें बोलता है राइट टू लाइफ। आर्टिकल 21 क्या होता है, राइट टू लाइफ। आर्टिकल 21 क्या बोलता है, राइट टू लाइफ, ये बहुत बड़ा आर्टिकल है, right to life and dignity, तो इस आर्टिकल के तहत ये हमको क्या है, स्टैट्यूटरी, संवैधानिक, वैधानिक राइट दे रहा है ये, राइट टू वर्क, ठीक है। चलिए, it provides employment for skilled and unskilled workers, employment दे रहा है, बेरोजगारी दूर कर रहा है, रोजगार दे रहा है, ठीक है। And addresses the concerns of under employment and unemployment, ठीक है, कम बेरोजगारी की समस्या जो है उससे इसको निजात दिला रहा है कुछ हद तक, ठीक है। Such programs can bring in much needed public investment in towns. इस तरीके से क्या है कि पब्लिक इन्वेस्टमेंट भी लेके आएंगे टाउन्स में, which in turn could boost local demand, improve the quality of urban infrastructure and services, restore urban commons, skill urban youth, increase the capacity of urban local banks, urban local bodies, ठीक है। तो देखिए कितने सारे फायदे हो रहे हैं इससे। सबसे पहले इस तरीके का क्या होगा, इन्वेस्टमेंट लेके आएगा, कहीं भी कुछ भी होता है तो इन्वेस्टमेंट, इन्वेस्टमेंट लेके आएंगे। इन्वेस्टमेंट लेके आने के क्या होगा, लोकल डिमांड बढ़ेगी भाई, इस किसी भी चीज़ की डिमांड बढ़ेगी, उससे क्या होगा, quality of urban infrastructure, infrastructure बढ़ेगा, जैसे कि सोशल स्कूल बनेंगे, हॉस्पिटल्स बनेंगे, ठीक है, इंफ्रास्ट्रक्चर और सर्विसेज भी प्रोवाइड होगी उनको, ठीक है, जैसे डॉक्टर हो गए, टीचर्स हो गए, ठीक है। Restore urban commons, skill urban youth, skill development होगा अर्बन यूथ का, increase the capacity of urban local bodies. इस तरीके से अर्बन लोकल बॉडीज का, कभी भी अर्बन लोकल बॉडीज या अर्बन लोकल बॉडीज पे क्वेश्चन आए तो इस पर ये ट्रिपल एफ वाला फॉर्मूला ध्यान रखना। ट्रिपल एफ क्या होता है, फंड, फंक्शन और ये फंक्शनरीज। तो इन सब की समस्या रहती है हमेशा, फंड की, पैसे की, फंक्शन क्या क्या काम कर रहे हो, फंक्शनरीज जो काम करने वाले हैं, तो फंड, फंक्शन, फंक्शनरीज की समस्या रहती है अर्बन लोकल बॉडीज में। तो अर्बन लोकल गवर्नेंस को, स्ट्रक्चर को अच्छा करना है तो आपको फंड, फंक्शन, फंक्शनरीज को फंक्शनलिटी के तरफ लेके जाना है। ट्रिपल एफ टू एफ, ये मैंने लगाया ना एरो, एफ मतलब फंक्शनैलिटी, फंक्शनैलिटी उसके परफॉर्मेंस, फंक्शनैलिटी की तरफ लेके जाना है, ठीक है। Fund, function, function to functionality, ठीक है, ठीक है। इस तरीके की अर्बन लाइवलीहुड की कोई अदर स्कीम्स भी है क्या गवर्नमेंट की, तो वो भी देख लेते हैं। अदर इनिशिएटिव्स वाले गवर्नमेंट है क्या कोई, स्माइल, स्माइल का फुल फॉर्म पूछ लेंगे एग्जाम से। Support for marginalised individuals for individuals for livelihood and enterprise, PM Daksh Yojana, ये क्या है, प्रधानमंत्री दक्षता और कौशलता संपन्न हितग्राही, ठीक है। एमजी नरेगा हमने देख ही लिया, प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना, पीएम के वाई वाई, के वी वाई, ठीक है। स्टार्टअप, स्टार्टअप इंडिया स्कीम, तो इस तरीके की स्कीम्स क्या है, ये सब रोजगार को बढ़ावा देने के लिए, अर्बन लाइवलीहुड के लिए। और ट्रिपल एफ वाला आप चीज इसको ध्यान रखिएगा, ठीक है। ट्रिपल एफ से एफ, फंड, फंक्शन, फंक्शनरी से फंक्शनैलिटी की तरफ, ठीक है। और अब वो जो स्टार्टिंग में हमने क्वेश्चन देखा था उसका आंसर भी देख लेते हैं। What is the mandate of MG NREGA scheme, ठीक है, तो इसका आपको आंसर पता होगा, ये अब तक आपने देख लिया होगा कि ये सौ, सौ डेज का एवरी हाउस होल्ड का है। Whose adult members volunteer to work, जो काम करना चाहते हैं, काम करने के इच्छुक है, उनके लिए सौ दिन का रोजगार है। तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा कि इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री, थ्री या फिर सी। तो आशा करता हूँ कि आपको ये चीज़ समझ में आई होगी। अर्बन लोकल बॉडीज़ के बारे में आपने जाना होगा। पीएम इंदिरा गांधी रोजगार रोजगार योजना के बारे में क्वेश्चंस डेफिनेटली बन सकता है, ठीक है। इसकी डेट ऑफ बर्थ और ये जरूर ध्यान रखिएगा, 9 सितंबर 2022 से ये चालू गया था। इसके अलावा सिमिलरली लाइंस पे अदर स्टेट्स में कौन कौन सी स्कीम चल रही है उनके बारे में आपको पता होना चाहिए, ठीक है। और साथ में अर्बन लोकल बॉडीज़ की कुछ समस्या है जो हमने देखी, fund function functionaries to functionality, ठीक है, इस तरीके की बन सकती है। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। धन्यवाद।